Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं एड्रिनल ग्रंथि जो हमारे वृक्क यानी दोनों किडनी के ऊपर होता है उसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। इसके अंतर्गत जितने भी हार्मोन्स स्रावित होते हैं, एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन, खनिज नियंत्रण हार्मोन्स, ग्लूकोकार्टिकोइड्स, गोनाडोकार्टिकोइड्स, इन सभी के बारे में डिटेल में बताऊंगी। वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको इसके बारे में कोई भी डाउट नहीं रहेगा दोस्तों, इसलिए वीडियो को बीच में स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको पूरा डाउट क्लियर होगा। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन, किसी भी स्टेट की TGT, PGT, KVS, NVS का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs questions के दिए गए हैं, जिसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा, क्योंकि सभी क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक एड्रिनल ग्रंथि के बारे में जानते हैं। जैसा कि दोस्तों एड्रिनल ग्रंथि जिसे अधिवृक्क ग्रंथि भी बोला जाता है, यह प्रत्येक वृक्क यानी किडनी के ऊपर टोपी के समान होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। इसका भार चार से छह केजी होता है। दोस्तों एड्रिनल ग्रंथि के दो भाग होते हैं, कार्टेक्स और मेडुला। तो दोस्तों सबसे पहले हम कार्टेक्स भाग से स्रावित होने वाले हार्मोन्स के बारे में बात करेंगे। कार्टेक्स भाग से दो तीन हार्मोन्स ग्लूकोकार्टिकोइड्स, मिनरेलोकार्टिकोइड्स, गोनेडोकार्टिकोइड्स स्रावित होते हैं और मेडुला भाग से एड्रेनालिन और नॉर एड्रेनालिन स्रावित होता है। तो सबसे पहले बात करेंगे कार्टेक्स भाग से स्रावित हार्मोन्स की। तो कार्टेक्स भाग से स्रावित हार्मोन्स पहला है ग्लूकोकार्टिकोइड्स हार्मोन्स। यह क्या करता है, यह कार्टिसोल एवं कार्टिकोस्टेरॉन भी इसमें पाए जाते हैं। यह हार्मोन प्रोटीन के उपापचय को नियंत्रित करता है, यानी भोजन के सभी उपापचय के अवयवों के निर्माण को प्रेरित करता है। जैसे कि दोस्तों सभी प्रकार के उपापचय यानी चयापचय क्रियाओं को, मेटाबॉलिज्म क्रियाओं को नियंत्रित करता है आपका थायराइड ग्रंथि, जैसा कि पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, और यह इसके अवयवों को निर्माण को प्रेरित करता है ग्लूकोकार्टिकोइड्स एड्रिनल ग्रंथि में। और ग्लूकोकार्टिकोइड्स का मुख्य कार्य होता है चयापचय यानी मेटाबॉलिज्म तथा प्रतिरक्षा तंत्र इम्यून सिस्टम पर नियंत्रण क-, करना होता है, ठीक है। एंड दोस्तों कार्टेक्स भाग से स्रावित दूसरा हार्मोन्स है मिनरेलो, मिनरेलोकार्टिकोइड्स, जिसको हिंदी में खनिज नियंत्रक हार्मोन्स बोला जाता है। यह दोस्तों मुख्यतः एल्डोस्टेरोन हार्मोन्स इसके अंतर्गत आता है और इसको साल्ट रिटेनिंग हार्मोन्स भी कहा जाता है।
दोस्तों यह हार्मोन्स जो है रक्तदाब तथा इलेक्ट्रोलाइट के संतुलन पर नियंत्रण बनाए रखता है। एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों कि कौन सा हार्मोन्स है जो रक्तदाब तथा इलेक्ट्रोलाइट के संतुलन पर नियंत्रण बनाए रखता है, तो मिनरलोकॉर्टिकोइड्स या इसको हिंदी में खनिज नियंत्रक हार्मोन्स बोल सकते हैं। और क्या क्या करता है, यह आंत से सोडियम व पोटेशियम आदि तत्वों के अवशोषण को बढ़ाता है, ठीक है। और नेफ्रॉन यानी जो हमारे वृक्क की नलिका होती है जिसे नेफ्रॉन कहते हैं, उस नेफ्रॉन नलिका में सोडियम, पोटेशियम तथा खनिज लवणों के पुनरावशोषण को बढ़ाता है। इसकी कमी से एडिसन रोग हो जाता है, ठीक है। एंड तीसरा हार्मोन है कॉर्टेक्स भाग से, कॉर्टेक्स भाग से तीसरा हार्मोन्स है गोनेडोकार्टिकोइड्स, जिसे सेक्स हार्मोन्स भी बोला जाता है। यह कॉर्टेक्स भाग से अल्प मात्रा में इसका स्राव होता है। यह महिलाओं में एस्ट्रोजन तथा पुरुषों में एंड्रोजन को स्रावित करता है। यह दोनों हार्मोन्स पुरुष व महिला के जनन अंगों के विकास तथा लैंगिक लक्षणों में सहायक होते हैं। एंड दोस्तों अब बात करते हैं मेडुला भाग से स्रावित हार्मोन्स की। मेडुला भाग से दो हार्मोन्स स्रावित होते हैं, एड्रेनालिन जिसे एपिनेफ्रिन भी कहते हैं और दूसरा नार एड्रेनालिन जिसे नार एपिनेफ्रिन भी बोला जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं एड्रेनालिन हार्मोन्स यानी जिसे एपिनेफ्रिन भी बोला जाता है। एड्रेनालिन जो होता है वह अनुकंपी तंत्रिका से नियंत्रित होने वाले क्रियाओं को नियमित करता है। जैसे कि दोस्तों अनुकंपी तंत्रिका जो होता है, जैसे कि कोई विपत्ति के समय, क्रोध के समय, लड़ने के समय, भूख लगने के समय वह कार्य करता है, उत्तेजना के समय। तो जो अनुकंपी तंत्रिका से नियंत्रित होने वाली क्रियाएं होती हैं उनको नियंत्रित करता है। दोस्तों यह क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि अनुकंपी तंत्रिका यानी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को कौन नियंत्रित करता है, तो एड्रेनालिन हार्मोन्स करता है। और क्या करता है यह कार्यकारी अंगों यानी इफेक्टर्स ऑर्गन्स के अल्फा व बीटा रिसेप्टर्स को प्रभावित करता है और अल्फा रिसेप्टर्स पर प्रभावी होने के कारण एपिनेफ्रिन अरेखित पेशियों को उत्तेजित करता है। और दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, एड्रेनालिन को लड़ो या उड़ो यानी फाइट और फ्ले हार्मोन भी कहा जाता है, क्योंकि यह हमें संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करता है।
अतः मानसिक तनाव की स्थिति में अधिक मात्रा में उत्पन्न होता है, जैसे क्रोध आने पर, डर लगने पर, घुटन होने पर, घबराहट होने पर तथा भूख लगने पर यह बढ़ जाता है, जिसके कारण रक्त में, जिसके कारण रक्तदाब भी बढ़ जाता है, परंतु अंतरांगों की क्रिया जो है वो धीमी पड़ जाती है। ठीक है, और दोस्तों इसको चिकित्सा के रूप में भी प्रयोग किया जाता है, जैसे कि हृदयाघात के बाद हृदय को तुरंत काम करने के लिए एड्रेनालिन का इंजेक्शन दिया जाता है। ये हुई बात एड्रेनालिन की। अब बात करते हैं नार एड्रेनालिन, जिसे नॉर एपिनेफ्रिन भी बोला जाता है। दोस्तों यह कुछ कुछ एड्रेनालिन के समान ही होता है। यह कार्यकारी अंग इफेक्टर्स ऑर्गन्स के, के केवल अल्फा रिसेप्टर्स पर कार्य करता है। इससे हृदय गति तीव्र नहीं होती व न रक्तदाब बढ़ता है। इसकी उपस्थिति में रक्त वाहिनियां फैल जाती हैं। दोस्तों ये तो हुई सभी हार्मोन्स की बात। अब हम बात करते हैं इन सभी से होने वाले रोग के कारण। जैसे कि दोस्तों एड्रेनालिन की कमी से कौन सा रोग होता है, एड्रेनालिन की अधिकता से कौन सा रोग होता है, इसके बारे में बात करते हैं। एड्रेनालिन की जब कमी हो जाती है तो एडिसन रोग हो जाता है। या एडिसन रोग होता क्या है? जब शरीर में खनिज व जल की मात्रा कम हो जाती है, जल की मात्रा को कमी होने को डिहाइड्रेशन या निर्जलीकरण कहते हैं। तो जल शरीर में खनिज व जल की मात्रा कम हो जाती है, रक्तदाब कम हो जाता है, तो रुधिर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है, जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। जैसे कि दोस्तों जब रुधिर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है तो उसको हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं, ग्लूकोज की अधिकता हो जाती है तो उसको हाइपरग्लाइसीमिया कहते हैं। इसको ध्यान में रखिएगा। तो जब खनिज और जल की मात्रा कम हो जाती है, रक्तदाब कम हो जाता है, रुधिर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है, ठीक है, जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं, तो इससे एडिसन रोग हो जाता है और इससे त्वचा का रंग जो है वह कांस्य वर्ण का हो जाता है, जिससे पेशियां, जिगर व मस्तिष्क कमजोर हो जाती हैं। उपापचय दर यानी बीएमआर यानी बेसल मेटाबॉलिक रेट और शरीर ताप घट जाता है, भूख की कमी हो जाती है, मितली या घबराहट होने लगती है तथा हाथों, गर्दन, कभी-कभी अन्य भागों की त्वचा में मेलेनिन के कारण अजीब सा कांस्य वर्ण हो जाता है। और दोस्तों इसमें ठंडी, गर्मी, संक्रमण आदि के प्रति संवेदनशीलता बढ़ जाती है। रोगी कुछ दिनों में मर जाता है। Adrenal cortex नष्ट होने पर व्यक्ति की मृत्यु, तुरंत मृत्यु हो जाती है। और इसका मुख्य कारण होता है मूत्र के साथ सोडियम का अत्यधिक उत्सर्जन। ठीक है, इसी कारण इस हार्मोन को जीवन रक्षक हार्मोन बोला जाता है, यानी लाइफ सेविंग हार्मोन्स बोला जाता है। ध्यान में रखिएगा, एड्रेनालिन को जीवन रक्षक हार्मोन्स या लाइफ सेविंग हार्मोन्स भी बोला जाता है और लड़ो या उड़ो हार्मोन्स भी बोला जाता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा।
एंड दोस्तों अब बात करते हैं एड्रेनालिन की अधिकता से होने वाला रोग। जब एड्रेनालिन की अधिकता हो जाती है तो क्या रोग होता है? तो इसमें पहला है हाइपरग्लाइसीमिया। जैसे कि दोस्तों मैं बताया कि रक्त में जब ग्लूकोज की कमी हो जाती है तो हाइपोग्लाइसीमिया होती है, जब अधिकता हो जाती है तो हाइपरग्लाइसीमिया होती है। हाइपर मतलब हमेशा ज्यादा होता है, हाइपो मतलब कम होता है, इसको ध्यान में रखिएगा। हाइपर शब्द आए तो जान लीजिएगा किसी चीज को उसमें बढ़ोतरी हो गई, अधिकता है। तो एड्रेनालिन, एड्रिनल की अधिकता से होने वाला रोग क्या होता है? पहला है हाइपरग्लाइसीमिया, यानी इसमें रक्त में शर्करा यानी ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे मधुमेह यानी डायबिटीज भी हो सकता है। दूसरा है एडिमा रोग। इसमें क्या होता है, इस सी एफ में सोडियम, पोटेशियम साथ में जल की मात्रा की अधिक मात्रा से रुधिर दाब बढ़ जाता है और शरीर फूल जाता है। इसकी कमी से पेशियों एवं तंत्रिका तंत्र में गड़बड़ियां होने लगती हैं। किसकी कमी से? पोटेशियम की कमी से। अगर पोटेशियम की कमी हो जाती है हमारे शरीर में दोस्तों तो हमारे पेशियों तंत्रिका तंत्र में गड़बड़ी होने लगती है। नेक्स्ट रोग है कुशिंग रोग। इसमें क्या होता है कि पुरुषों के वक्षीय भाग में अत्यधिक चर्बी इकट्ठा होने लगती है, जिससे शरीर भद्दा दिखाई देने लगता है और हड्डियां गलने लगती है, जिसे ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। तथा लड़कियों में लड़कों जैसे लक्षणों जैसे कि मोटी आवाज, दाढ़ी मूछ का विकास हो जाता है और लड़कियों में बांझपन हो जाता है और लड़कों के लैंगिक परिपक्वता जल्दी ही हो जाती है। तो ये सब कारण होते हैं। तो दोस्तों हमने जाना एड्रेनालिन, एड्रिनल ग्रंथि क्या है, इससे कौन कौन से हार्मोन्स स्रावित होते हैं, इस हार्मोन्स के कार्य क्या हैं और इससे कौन कौन से इसकी कमी से रोग होते हैं, इसकी अधिकता से कौन से रोग होते हैं। सभी डाउट्स आपके क्लियर हो, हो गए होंगे दोस्तों। तो I hope कि दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ, आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। और सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए, Study करने के लिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे बने रहिए। और दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।